अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel Nano's Baking Secrets. तो आज हम New York style baked cheesecake बना रहे हैं जो कि बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही रिच होगा। इसके लिए सबसे पहले हम इसका पैन प्रिपेयर करते हैं। जिस किसी के पास भी स्प्रिंग फॉर्म पैन नहीं है, बहुत ही इजी मेथड है। आप Butter पेपर की इस तरह स्ट्रिप्स कटर कर लें, उनको फोल्ड कर लें, डबल कर लें और फिर उसके ऊपर एक और सर्कल Butter पेपर का साइज़ करके राउंड साइज़ में काट लें और उसके ऊपर लाइन कर दें। अब इसकी बेस के लिए हमें cookies चाहिए होते हैं। आप कोई भी cookies क्रश कर सकते हैं, ओरियो ले सकते हैं, आप कैंडी ले सकते हैं, आप मैरी ले सकते हैं, आप डाइजेस्टिव ले सकते हैं, जो आपको पसंद हो। इस तरह डेढ़ कप हमें cookies चाहिए क्रश्ड, वो फूड प्रोसेसर में क्रश कर लिए, अगर आप चाहें तो चट्टू में भी कर सकते हैं। अब इसके अंदर one third cup melted butter add करना है आपने और उसको स्पैचुला की मदद से ही मिक्स कर देना है। आप इस तरह हाथ लगा के चेक करेंगे, अगर जुड़ेंगे तो फिर इतना बटर काफ़ी होगा। डेढ़ कप क्रश्ड cookies के अंदर मैंने one third cup melted butter add किया है। इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी ताकि सब cookies के अंदर थरली हमारा बटर मिक्स हो जाए। आपने ज़ाया बिल्कुल भी नहीं करना, जो भी बटर आपका किसी भी चीज़ में बटर हो, शुगर हो, कुछ भी रह जाए, अच्छे तरीके से साफ़ करें और उसको यूटिलाइज़ करें। ये अच्छे तरीके से कोट हो गया है हमारा कुकी बटर के साथ, तो अब इसको हम पैन में डाल देंगे। पैन में डालने के बाद आपने उसको फर्मली प्रेस करना है ताकि बाद में आपकी कुकी लेयर बहुत ही यूनिफॉर्म, स्ट्रेट और अच्छी बने। जिस तरह प्रेस करने के लिए मैं यहाँ पे ग्लास बॉटम यूज़ कर रही हूँ, आप भी कोई भी ऐसा टूल यूज़ कर सकते हैं जिससे ज़्यादा अच्छे तरीके से एक बहुत ही स्मूथ फिनिश आ जाएगी। इसको प्रेस करने के बाद आपने 180 सेल्सियस के ऊपर सिर्फ 10 मिनट के लिए बेक करना है। आप चाहें तो 15 से 20 मिनट फ्रीज़र में भी रख सकते हैं या फिर 180 डिग्री सेल्सियस के ऊपर आप इसको बेक कर लें। बेक करके ठंडा कर लेंगे और फिर इसके हम फिलिंग इसके ऊपर डालेंगे। साढ़े चार सौ ग्राम Cream Cheese है मेरे पास, दो टेबलस्पून मैदा है और आधा कप चीनी है। ये तीनों इकट्ठे डाल के हम बीट करेंगे इकट्ठे और साथ वन टीस्पून वनीला एसेंस भी हम ऐड करेंगे। Cream Cheese को आपने कप्स के अंदर नहीं नापना होता बिकॉज बहुत सी Cream Cheese डिफरेंट आपके टेक्सचर्स की होती हैं, कुछ लाइट होती हैं, कुछ हैवी वेट होती हैं, तो इसी वजह से आपने Cream Cheese को बाय वेट ही करना होता है। ये डालने के बाद आप उसको बीटर से बीट कर लेंगे। इस स्टेज के ऊपर आप ओवर बीटिंग कर सकते हैं और अगर ओवर बीटिंग हो जाए तो आपके केक को फ़र्क नहीं पड़ता, बट अगर eggs वाली स्टेज जब हम eggs डालेंगे, अगर आप उस टाइम पे ओवर बीटिंग कर देंगे तो आपका केक क्रैक कर जाएगा। अब इसमें आपने ये सब डाल के मैंने बीट कर लिया था और इसके अंदर दो अदद अंडे ऐड करने हैं। एक अंडा मैंने अभी ऐड कर दिया है। इसको हल्का सा बीट करेंगे।
और फिर दूसरा अंडा ऐड कर रही हूँ। दो बड़े अंडे, नहीं तो तीन छोटे ऐड कर सकते हैं आप। अगर लार्ज साइज़ के होंगे तो फिर दो, और अगर छोटे होंगे तो फिर तीन। और इस टाइम पे आपने बीटिंग बहुत कम करनी है, सिर्फ इतनी कि आपकी मिक्सिंग हो जाए। ओवर बीटिंग अगर कर देंगे तो केक में क्रैक आ जाएगा और चीज़ के, के अंदर क्रैक आना है बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। अब क्वार्टर कप हम क्रीम ऐड करेंगे इसमें। आप कोई भी क्रीम ऐड कर सकते हैं, चाहे व्हिपिंग क्रीम हो, कोई हैवी क्रीम हो, या फिर सिंपल मिल्क पैक की क्रीम हो, वो भी ऐड कर सकते हैं। बस आपने क्वार्टर कप क्रीम ऐड करनी है। और ये हमारा बैटर तैयार है। अगर आप Homemade Cream Cheese यूज़ करना चाहते हैं तो आप, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया अपनी Homemade Cream Cheese का, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। एंड उसी से मैं बना रही हूँ, बहुत ही मज़े का बनेगा। टू के जीज मिल्क से फोर फिफ्टी ग्राम मेरे पास Cream Cheese आ गई थी, वो सारी इसमें यूटिलाइज कर ली। अब जो हमारी कुकी लेयर जिसको हमने बेक करके ठंडा कर लिया था, उसके ऊपर मैं अपनी ये सारी फिलिंग जो हमने तैयार की है वो ऐड कर दूंगी। 180 डिग्री सेल्सियस के ऊपर 20 मिनट बेक करेंगे और उसके बाद हम 120 के ऊपर 70 मिनट्स तक बेक करेंगे। इसका बहुत ही स्लो कुकिंग प्रोसेस है क्योंकि ये केक बहुत रिच और हैवी है। नीचे मैंने ट्रे रख दी थी, उसके अंदर पानी ऐड कर दिया था और उसके साथ हम इसको बेक करेंगे। जब बेकिंग प्रोसेस पूरा ख़त्म हो जाए उसके बाद आपने बस थोड़ा सा अवन का डोर खोलना है और एक घंटे के लिए उस तरीके से ठंडा करना है, क्योंकि जब भी ज़्यादा टेम्परेचर चेंज आते हैं एक cheesecake के अंदर तो फिर वो क्रैक कर जाता है, इसीलिए हम ये प्रोसेस कर रहे हैं। बेक होने के बाद जब वो अच्छे तरीके से कूल डाउन हो जाए तो आपने इसको क्लिंग से रैप कर देना है। क्लिंग से रैप करके आपने इसको तकरीबन मिनिमम मिनिमम आपने इसको 12 घंटे के लिए फ्रिज में रखना है ताकि ये अच्छे से कूल डाउन हो जाए, इसका फ्लेवर डेवलप हो जाए। रैप ज़रूर करना है ताकि कोई भी फ्रिज की दूसरी फ्रूट्स की या फिर चीज़ों की स्मेल इसमें ना आए। तो अब आप हमारा cheesecake तैयार है और अब आप इसको एंजॉय करें। अल्लाह हाफिज़।
बहुत मज़ेदार।